नमस्कार मित्राय आप सबीका स्वागत करते हैं जोपलेट गुरु में आज का अमारा वीडियो विरोजगारीबता 2019 के लिए आपके लिए एक नया अपडेट है जो विरोजगारीबत्ते का फॉर्म अपलाई कर दिये उनके लिए एक नया अपडेट है जून में मिलेगा वि बिरोजगारी बत्ता 3500 रुपए या फिर 3000 रुपए ने बिरोजगारी बत्ते का जो फॉर्म अप्लाई किये उनके लिए एक नया अपडेट है साथी ने बिरोजगारी बत्ते का फोर्म अपलाई करने वाले उन्ने कौन से महिने में बिरोजगारी ही बत्ते का फोर्म अपलाई किया है तो उनको 3500 रुपए या पिर 3000 रुपए मिलेंगे वो भी हम आपको इस वीडियो के मादिम से बताएंगे तो दोस्तो आप वीडियो को शुरूँ से अन तक जरूर देखें और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं क्या है तो सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को दबा लें फोर्म बराएं उनको जून मा में ही विरोजगरी बता मिलेगा अगर मैला है तो 3500 रुपए और अगर पुरुस है तो 3000 रुपए अगर दीव्यांग है तो 3500 रुपए परतिमा वो जून में मिलेगा अगले पुर्म पर हम बात करें तो रोजगार कारियले के अधिकारियों के अनुसार 30 सितंबर 2018 तक आवेदन करने वाले समस्त युवाओं को नई दर्से बिरोजगरी बता जारी किया जा चुका है 30 सितंबर 2018 तक आवेदन करने वाले जितने भी युवा हैं उनको नई दर्से बिरोजगरी बता उनके खाते में आ चुका है 1 सितंबर 2018 तक आवेदन करने वालों को भी मार्च महीने का जो बिरोजगरी बता है वो जून में मिलेगा 1 अक्टूबर 2018 वा इसके बाद वाले आवेदकों को नवंबर दिसंबर वा जनवरी माहा का बता पुरानी दर्से मिलेगा दोस्तों ध्यान से देखिए 1 अक्टूबर 2018 या फिर इसके बाद जो ओनलाइन आवेदन किया है विरोजगरों ने चाहे महीला पुरुस ने उनको नवंबर दिसंबर वा जनवरी का विरोजगरी बता है वो पुरानी दर्के अनुसार ही मिलेगा विरोजगरी बता 2019 में कुल 1902 लोगों को मिल चुका है राज़तान विरोजगरी बता 2019 में नहीं गोशना हुई थी और मारत समा से 3000 रुपए पुरुसों को और 3500 रुपए मैलाओं को दिव्यांग को 3500 रुपए परती मा मिलने की गोशना हुई थी जिसके बारे में हम डेटेल में बात करें तो राज़तान विरोजगरी बता की जो में वेबसाइट है वो फिलाल काम नहीं कर रही है और विरोजगरी बते का जो फॉर्म अपलाई क 3500 रुपए अगर आप दिव्यांग हैं तो आपको 3500 रुपए परती मा मिलेंगे फरवरी 2019 से इन्हें नई दर्से जारी किया जाएगा अधिकारियों के मताबिक विदानसबा चुनाव अचार सहींता के दोरान 15 दिसंबर 2018 के बाद राज्य में आवेदन अधिक आने से वे पूरानी दर्से दिया जाएगा तो जिन विद्यारतियों ने गोशना होने के बाद में बिरोजगारी बता 2019 का ओनलाइन फर्म अपलाई किया उनको ही 3000 रुपए और 3500 मिलेंगे फरवरी से पहले अगर किसी ने बिरोजगारी बत्ते का फर्म अपलाई कर दिया तो उनको प प्रसदान.gov.in.a यह एक नई वेबसाइट बनाएगी थी ऐसे में पता नहीं चल रहा है कि किस जिले में परती दिन कितने आवेदन हो रहे हैं इस वेबसाइट से रोजगार कारियों को पता ही नहीं चल रहा है कि जो विरोजगारी बत्ते का फर्म अपलाई करते हैं वो अपन हो रही है तो आफ वेट कीजिए आप अगर अभी अपलाई करेंगे फर्वरी बहिने के बाद में या फिर फर्वरी से जिन्होंने बिरोजगारी बत्ते का फर्म अपलाई किया उनको 3000 और 3500 ही मिलेंगे और अधिकारियों को कहना है कि हमने फर्वरी मा का बिरोजगा अप्लाई कर दिया उनका फर्म अप्लाई कर दिया है कुछ समय हो गittा उनका फर्म अप्डेट नहीं हो रहा है तो वह भी वेट कीजिये क्योंकि website में कुछ technical problem आ गई है तो उनका भी form में अप्रूव हो जाएगा और उनका भी बेरोजगारी बता है वो परतिमा अगर महिला है तो 3500 रुपे अगर पूरुस है तो 3000 रुपे अगर दिव्यांग है तो 3500 रुपे परतिमा मिलना शुरू हो जाएगा तो तब तक आप वेट कीजिए पहले form को अप्रूव होने जिदिए और बेरोजगारी बते का form का status आप देखते रिए जैसे ही आपका form अप्रूव होता है तो आपको भी बेरोजगारी बता मिलना शुरू हो जाएगा नए की मारच से होगा मालीजे अगर आपका form अप्रूव मार्च में होता है तो आप अभी अर्थी को फरवरी मार्च से ही बिरोजगारी बता मिलेगा तो दोस्तो यह तो था आज का हमारे वीडियो बिरोजगारी बता 2019 एक न्यू अपडेट था हमारे दोवार आपको डिटेल में बताया गया उमीद करें दोस्तो हमारे दोवार दीगे जानकारी आपको अच्छे लिए आपके समझ में आई होगी अगर फिर भी आपके मन में कोई स्वाल विचार है तो आप अमें कोमेंट कर सकते हैं हमारे तरब से आपको रिप्लाइ किया जाएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो थैंक्स पूर बोचिंग आपका जिन शुबहो